आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल SS exam preparation में इस वीडियो में हम reasoning के उस important topic की बात कर रहे हैं जहां से SSCGL में questions पूछे जा रहे हैं तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए यह मातर एकी बार करना पड़ता है और यह बिल्कुल free of cost है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा reasoning का topic है वो हम analogy and similarities related question पूछ रहे हैं जैसा क तो analogy and similarity के आप हमारे previous वीडियो भी देख सकते हैं इसमें आपको इसके बहुत सारे questions बता हैं तो इस questions में हमें करने क्या होते हैं आपको यहां पर एक sign दिख रहोगो proportional तो proportional के पहले का जो हमारे दो ratio के इधर और इधर left and right में जो दो हमारे words होते हैं या फिर कुछ भी होते ह तो हमें देखने होते हैं कि proportional के पहले वाले words या letters क्या relationship बना रहे हैं वही हमें proportional के बाद वाले बनाने होते हैं तो यहां पर हमारे सबसे पहले है B B S C और by E H X अब हम देखते हैं इन दोनों में relationship है क्या तो आप अगर ध्यान से देखो तो यह हमारे एक दूसरे के opposite letters है यह नि की और S का H and C का x यानि यह opposite letters है तब हमें MRCP के लिए धुटने तो हम इनक sights there is opposite letters धुटेंगे तो MRCP का opposite letter क्या होगा तो M का opposite होता है N R का क्या होता है यह आपको मालुम होगा R का opposite होता है हमारा I, NC का opposite होता है क्या तो C का opposite होता है X और P का opposite होता है के तो हमारा answer हो गया N, I, X के यानि की option number C अब next question क्यों हम बढ़ रहे हैं next question हमारा है A, C, E, G ratio N, P, R, T proportional A, D, J, G, J ratio what यह हमारा question बोल रहा है A, C, E, G का relationship आपको बोल रहा है N, P, R, T से अब हम देखते हैं A, C, E, G का relationship N, P, R, T से है कैसे तो आपको यहीं check करने तो हम यहाँ पर देखें तो A का numbering होता है हमारा 1 N का 14 यानि की 13 का difference चल रहा है आपको यहाँ भी 13 का difference है प्लस 13 अब आप बात करते हैं C and P की तो C का numbering होता है 3 and P की कितनी होती है तो आपकी होती है 16 यानि की यहाँ भी हमारा difference 13 का है E का numbering होता है 5 R का कितना होता है तो R का हमारा होता है 18 यानि यहाँ भी 13 का difference है G का 7 T का 20 यानि यहाँ भी 30 का तो next हम इसी rule पर चलाने होंगे तो A, D, G, J अब इनका हमें डूणना है तो A का numbering होता है 1 1 प्लस 13 तो 1 प्लस 13 करेंगे तो 14 यानि की N अब D की बात करेंगे तो D 4 होता है 4 प्लस 13 किया तो 17 17 किसका numbering होता है तो Q का होता है फिर G का होता है 7 7 प्लस 13 किया तो 20 यानि की T J का होता है 10 10 प्लस 30 किया तो कितना 10 प्लस 13 किया तो 23 23 किसका होता है तो W का होता है यानि हमारा answer हो गया NQTW Next question की और बड़े तो next question है हमारा FHEG ratio JLIK proportional PR OQ ratio what यह हमारा question बोल रहा है FHEG Sorry F आपको बोल रहा है क्या तो FHEG का relationship आप से बोल रहा है FHEG का relationship किससे बोल रहा है तो आपको बोल रहा है JLIK अब हम देखते हैं इन दुनों में कैसा relationship है तो आप अगर देखो तो यहां से आपको G के बाद E के बाद F एक बिश में छोड़के E के बाद F गया है फिर एक के बाद G के बाद आपको यहां पर H दिया है यानि कि जो हमारा सबसे फर्स नमबर में आप देखो तो सबसे फर्स वाला थर्ड नमबर में देदिया है एब को जो इसके बाद 2nd number में होना चाहीं देगा उसके आपको फोर्थbutet number में दे चाह停ateopa क्ति देखिए एक का में ऐसे के लिए उसके बाद प्रस्ट से सुरूं इसके बाद पिरШकर i&d और जी सेकंड वाले को फिर्स्ट में रखा यह अब हम इसी चीज को यहां पर यूज करेंगे पी और ओक्यू है अपका है क्या तो पी आर ओक्यू तो आपको जैसे कि अबने बताया O के बाद P फिर Q फिर R यानि कि आपको इसके बाद A से सुरू करने है और A से सुरू करने है बट फर्स्ट वाला अपको बोल रहा थर्ड में रखने के लिए और फर्स्ट में आपको क्या रखने बोला काड़ वाले फोर्थ में तो यानि की लास्ट में उसके बाद भी तो आपका एंसर हो गया टी वी एस यू यानि की ऑप्सन नमबर एक नेक्स्ट कोश्चन की बात करें तो नेक्स्ट कोश्चन है हमारा आप एक्यानियू रेसिव वत्पर्पोर्स्टमी और सी मड़ी डी अएक्स्ट यह मरह बोलगा है जोयर है वाण आफ्य स्भाण है d dln persois do तो यहां पे हम देखे तो plus one plus one सारा हमारा आप देखो तो यहां पे हमारा c के बार d होता है plus one फिर यहां भी plus one सारे में plus one जा रहे तो हम a के y compromised 1 उफन लगाएंगे तो a के बारा हो गया b k के बारा हो गया l u के बारा बारा भी यानि कि BLV option number D आपका answer क्या होगे यहां पर यहां पर आपका यू था तो हमारा answer क्या हो जाएगा तो हमारा answer हो गया BLV यानि की option number D तो आज के लिए बस इतना है ऐसे ही और भी chapters के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए then bye and thanks for watching this video